दोस्तों, अगर आप 10,000 की रेंज में अपने लिए बेस्ट desert cooler लेने की सोच रहे हैं, जिसमें कि दमदार फीचर, बेस्ट एयर थ्रो, अच्छी कूलिंग,
लो पावर कंजप्शन,
साथ ही साथ तगड़ी वारंटी हो, तो आज मैं आप लोगों को लेके आया हूं एक नहीं बल्कि दो ऐसे कूलर जिसमें कि वो सारी खूबियां भर भर के डाली गई है कंपनी में। और दोस्तों ये दोनों ब्रांडेड कूलर हैं, अच्छी ब्रांड से आते हैं। दोस्तों आज मैं आप लोगों के लेके आया हूं Crompton Ozone 75 और V-GUARD का ARIDO 75। जी हाँ दोस्तों, ये दोनों कूलर 10,000 के रेंज में सबसे बेस्ट कूलर है, क्योंकि दोस्तों इनमें वो सारी खूबियां हैं जो कि आप एक अच्छे कूलर में आपको चाहिए। तो दोस्तों चलिए इन दोनों कूलर के बारे में आपको डिटेल में बताते हैं कि इनमें क्या-क्या खूबियां भरी पड़ी है, कंपनी ने कौन-कौन सी खूबी इसमें भर भर के डाल रखा है। लेकिन दोस्तों अगर उससे पहले अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले। दोस्तों आज मैं आप लोगों को ले आया हूँ दो ऐसा कूलर जो कि 10,000 की रेंज में सबसे बेस्ट कूलर हो रहा है 2024 में। दोस्तों मैं आज बात कर रहा हूँ क्रॉम्पटन के ओजोन की और साथ ही साथ मैं बात करूंगा V-GUARD Arido की। दोस्तों ये दोनों कूलर बेस्ट क्वालिटी के बेस्ट मटेरियल से बने हैं, बेस्ट प्लास्टिक फाइबर मटेरियल हैं। दोस्तों इसका इनबिल्ट और आउटर बिल्ट क्वालिटी दोनों काफ़ी बेहतरीन है। दोस्तों अगर बात करें इनकी कैपेसिटी की तो ये दोनों कूलर 75 लीटर की कैपेसिटी में आते हैं। बात करें इसके वजन की तो लगभग ये दोनों कूलर इक्वल है, 14-15 केजी दोनों का वेट है लगभग लगभग। दोस्तों हाइट की बात करें तो 4 फीट इन दोनों की आइडियल हाइट है, जो कि आपके हॉल, आपके बेडरूम के लिए काफ़ी सफिशियंट होता है हवा को डिलीवर करने में चारों तरफ। दोस्तों इन दोनों कूलर में आपको व्हील्स देखने को मिल जाते हैं, जिससे कि आप इन दोनों कूलर को एक जगह से दूसरे जगह आसानी से मूव करा सकते हैं। तो साथ ही साथ बात करते हैं इन कूलर के फैंस की, तो दोस्तों इन दोनों कूलर में जो फैन यूज़ हुआ है वो मेटल का है, जिससे कि आपको एक अच्छी हवा मिलती है। चारों तरफ हर एक डायरेक्शन में आपको फोर वे हवा देखने को मिलती है। मेटल के ब्लेड से आपको बेहतरीन एयर थ्रो देखने को मिलता है इन दोनों कूलर में। अब दोस्तों जब बात चल रही है मोटर की, तो मोटर की बात कर ले तो इन दोनों कूलर में दमदार क्वालिटी के मोटर यूज की गई है। दोस्तों बात करें क्रॉम्पटन की, तो इसके मोटर में आपको कॉपर का कॉइल देखने को मिलता है। और दोस्तों वहीं बात करें अगर हम V-GUARD की, दोस्तों इसमें आपको बेस्ट एल्यूमिनियम का कॉइल देखने को मिलता है। दोस्तों किसी भी कूलर का एयर थ्रो उसका सबसे बेहतरीन पार्ट्स होता है। जिस कूलर का एयर थ्रो बहुत ज़्यादा होता है उसकी कूलिंग कैपेसिटी भी बहुत अच्छी होती है। दोस्तों एयर थ्रो में तो ये कूलर दोनों नंबर वन है। दोस्तों इन दोनों कूलर की एयर थ्रो लगभग 50 फीट की है, लेकिन दोस्तों कंपनी कहती है कि 50 फीट है, लेकिन दोस्तों जब मैंने टेस्ट किया, हाँ टेस्ट से याद आया दोस्तों, इन दोनों कूलर की अनबॉक्सिंग वीडियो, टेस्टिंग वीडियो मैंने सेपरेटली बनाई है। अगर इन दोनों कूलर के बारे में आपको डिटेल से जानना चाहते हैं दोस्तों, मैं इस वीडियो के एंड में दोनों का लिंक दे दूंगा, प्लीज़ उसको ज़रूर देखें। दोस्तों उस वीडियो में मैंने इसके नॉइज़ टेस्ट किया है, इसके इनबिल्ट क्वालिटी को टेस्ट किया है, इसके पावर कंजप्शन को टेस्ट किया है, साथ ही साथ मैंने इसके एयर थ्रो को टेस्ट किया है। और दोस्तों मैंने हर एक चीज़ को बारीकी से टेस्ट करके फिर मैंने सेपरेटली वीडियो बनाया है, तो प्लीज़ उन वीडियो को भी ज़रूर देखें।
इस वीडियो के एंड में उसका लिंक दे दूंगा। बात करते हैं ये दोनों कूलर कितना एरिया कूल करेंगे। दोस्तों ये दोनों कूलर लगभग लगभग 350 फीट के एरिया को कूल करते हैं। और दोस्तों सबसे बड़ी बात, दोस्तों किसी भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट की सबसे बड़ी बात होती है उसका पावर कंजप्शन। दोस्तों ये दोनों कूलर 90 वाट का पावर कंज्यूम करते हैं, लेकिन दोस्तों कंपनी कहती है, लेकिन दोस्तों जब मैंने टेस्ट किया तो मैंने पाया कि ये दोनों कूलर लगभग लगभग स्पीड में 165 से लेके 180 वाट कंज्यूम करते हैं, यानी कंपनी के दावा से भी कम। मतलब कि ये दोनों कूलर बजट फ्रेंडली है, पावर फ्रेंडली है। दोस्तों चलिए बात कर लेते हैं दोनों कूलर में फीचर्स कौन कौन से दिए हैं। तो दोस्तों लगभग लगभग ये दोनों कूलर में फीचर्स तो दिए हैं वो बराबर हैं। दोस्तों मोटर की बात कर लें तो मोटर में आपको थर्मल ओवर प्रोटेक्शन दिया गया है। दोस्तों इसमें इन दोनों कूलर में दोस्तों आपको ऑटो वाटर फिल की फैसिलिटीज़ दी गई है, साथ ही साथ मैनुअल वाटर फिल की फैसिलिटीज़ दी गई है। दोस्तों ये दोनों कूलर इन्वर्टर से चलते हैं, इन्वर्टर कैपेबल है। इन दोनों कूलर में आपको आइस चैम्बर देखने को मिल जाता है। सबसे बड़ी बात है कि इसकी आइस चैम्बर की डिज़ाइन भी लगभग लगभग सेम है। दोस्तों ये दोनों कूलर एक जैसे इन बिल्ड क्वालिटी के साथ आता है। दोस्तों जब मैंने इसके अंदर को पार्ट से खोला, यानी कि इसके हनीकॉम्ब पैड को पीछे से खोला, तो मैं देख के शौक रह गया कि अंदर जो भी टेक्नोलॉजी, जो भी मटेरियल यूज़ किए हैं लगभग लगभग इक्वल हैं। ऐसा लगता है बस ब्रांडिंग अलग है, बाकी दोनों कूलर एक ही कारखाने में एक ही कारीगर के द्वारा बनाए गए। मुझे तो ऐसा ही फील हुआ। दोस्तों कंट्रोलर की बात करें तो दोस्तों सामने यहाँ पे आपको दो कंट्रोल नॉब्स देखने को मिल जाते हैं, जिससे कि एक ही आप स्पीड कंट्रोल कर सकते हैं, दूसरे को फंक्शन कंट्रोल कर सकते हैं। दोस्तों स्पीड की बात है तो दोस्तों इन दोनों कूलर में थ्री स्पीड दिए गए हैं, लो, मिड और हाई। बहुत ऐसे लोग होते हैं जिनको बहुत कम नॉइज़ पसंद है, क्योंकि ज़्यादा हल्ला करने वाले कूलर अच्छे नहीं होते, पसंद नहीं आते, जो घर में काफ़ी शोर करते हैं। दोस्तों नॉइज़ लेवल की बात करें दोस्तों मैंने इसका नॉइज़ लेवल टेस्ट किया है। कंपनी कहती है कि 38 डेसिबल इसका नॉइज़ लेवल है, लेकिन दोस्तों मैंने टेस्ट किया तो मैं पाया कि वो दावा सही था। दोस्तों ये दोनों कूलर का नॉइज़ लेवल 38 डेसिबल या उसके आसपास है, उससे ज़्यादा नहीं है बल्कि उससे कम ही है। दोस्तों मैंने उसकी टेस्टिंग उस वीडियो में बना कर रखी है, इसका लिंक मैं इस वीडियो के आपको एंड में दे दूंगा। प्लीज़ इन दोनों कूलर का डिटेलिंग वीडियोस आपको उसमें मिल जाएंगे, जिसमें कि मैंने इन दोनों कूलर को काफ़ी अच्छी तरह से एक्सप्लोर किया है। अब दोस्तों फाइनली बात कर लेते हैं इनकी वारंटी की। तो दोस्तों सिर्फ और सिर्फ वारंटी में फ़र्क है। जी हाँ दोस्तों, प्रोडक्ट सेम है, क्वालिटी सेम है, फीचर सेम है, टेक्नोलॉजी सेम है, सिर्फ और सिर्फ वारंटी में अंतर है। दोस्तों क्रॉम्पटन पे आपको एक साल की वारंटी देखने को मिल जाती है, वहीं पे V-GUARD पे आपको दो साल की वारंटी देखने को मिल जाती है, पंप पे और मोटर पे। यहाँ दोस्तों दोनों पे पंप और मोटर पे वारंटी देखने को मिल जाती है, क्रॉम्पटन में एक साल और V-GUARD में दो साल। फाइनली बात कर लेते हैं इसके प्राइस की। पहले ही बताया था दस हज़ार के प्राइस में आता है, लेकिन दोस्तों गर्मियाँ जैसे जैसे पीक पे जाएंगी प्राइस उतना ही बढ़ता जाएगा। तो जितना जल्दी है परचेस करें, लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाकर आप इस दोनों कूलर को परचेज कर सकते हैं। और एक बड़ी बात दोस्तों, ये वीडियो कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है। दोस्तों मैं जितने कूलर की टेस्टिंग करता हूँ पहले मैं उसे खुद खरीदता हूँ, टेस्ट करता हूँ, फिर मैं आपको रिव्यू बताता हूँ, ट्रू रिव्यू बताता हूँ कि ये कूलर आपके लायक है या नहीं है। दोस्तों इसमें मेरे बहुत सारा पैसे खर्चे होते हैं, तो अगर आप हमारे दिए एफिलिएटेड लिंक से इन प्रोडक्ट को परचेस करते हैं तो आपके प्राइस में बिना कम बेसी बिना छेड़छाड़ किए हुए हमारे चैनल को थोड़ी सी फाइनेंशियली हेल्प हो जाती है, जिससे कि हम इस तरह के प्रोडक्ट को परचेस करके आपके लिए रिव्यू करके लाते हैं कि ये प्रोडक्ट आपके लिए कैसा है। दोस्तों हमारे दिए अफिलिएटेड लिंक से जाके इस प्रोडक्ट को परचेस करें और हमारे चैनल में थोड़ी सी कंट्रीब्यूशन करके हमें हेल्प करें। दोस्तों फाइनली बात कर लेते हैं किनके लिए कूलर बेस्ट होने वाला है। दोस्तों वैसे तो इस कूलर में कोई प्रॉब्लम हमें अभी तक नज़र नहीं आई है, लेकिन दोस्तों ये कूलर उनके लिए सबसे ज़्यादा बेस्ट होगा जिनका बजट दस हज़ार की रेंज में है और उनको एक अच्छा कूलर चाहिए, अच्छी फैसिलिटी, अच्छे टेक्नोलॉजी वाले। क्योंकि दोस्तों मुझे ऐसा लगा कि अगर इस कूलर की प्राइस बारह हज़ार या चौदह हज़ार भी होती ना तो ये कूलर उस प्राइस में फिट बैठता। लेकिन दोस्तों दस हज़ार के प्राइस रेंज में वो सारी टेक्नोलॉजी, वो सारे फीचर इस कूलर में भर भर के आपको डाले गए हैं। तो दोस्तों देर मत कीजिए, क्योंकि जैसे गर्मियाँ बढ़ेंगी प्राइस वैसे ही बढ़ेगा। तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, क्लिक कीजिए, परचेस कीजिए और गर्मी का मजा लीजिए। दोस्तों वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट में करके जरूर बताइएगा। अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, दोस्तों को शेयर भी कर दीजिएगा, प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो इसी तरह के नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ तब तक नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।